हेलो, opclasses के डिजिटल प्लेटफॉर्म पर आप सभी का एक बार पुनः स्वागत है। आज हम लोगों को पढ़ने हैं 27 सितंबर 2020 के मोस्ट एक्सपेक्टेड करंट अफेयर्स। चलिए शुरू करते हैं और देखते हैं आज का पहला प्रश्न। पहला प्रश्न है, हाल ही में भारत ने किस मिसाइल का सफल परीक्षण किया है? तो हाल ही में भारत ने पृथ्वी 2 मिसाइल का सफल परीक्षण किया है। इस परीक्षण के तहत अब पृथ्वी 2 मिसाइल अंधेरे में भी मार करने में सक्षम पाई गई है। यह परीक्षण 23 सितंबर 2020 को ओडिशा से किया गया। बात की जाए पृथ्वी 2 मिसाइल की तो यह एक स्वदेश निर्मित परमाणु क्षमता वाली मिसाइल है जिसकी मारक क्षमता 350 किलोमीटर है तथा यह 500 से 1000 किलोग्राम आयुध ले जाने में सक्षम है। पृथ्वी 2 मिसाइल को डीआरडीओ ने विकसित किया था। बात की जाए डीआरडीओ की तो डीआरडीओ की स्थापना हुई थी वर्ष उन्नीस सौ अट्ठावन में तथा वर्तमान अध्यक्ष डीआरडीओ के हैं जी सतीश रेड्डी। डीआरडीओ का मूल वाक्य है बलस्य मूलम विज्ञानम। चलिए देखते हैं दूसरा प्रश्न। दूसरा प्रश्न है, विश्व फार्मासिस्ट दिवस कब मनाया जाता है? तो विश्व फार्मासिस्ट दिवस मनाया जाता है 25 सितंबर को। इस बार 25 सितंबर को मनाए गए विश्व फार्मासिस्ट दिवस की थीम थी ट्रांसफॉर्मिंग ग्लोबल हेल्थ। बात की जाए विश्व फार्मासिस्ट दिवस की तो इंटरनेशनल फार्मास्यूटिकल फेडरेशन की स्थापना 25 सितंबर 1912 को हुई थी। इस वजह से 25 सितंबर को विश्व फार्मासिस्ट दिवस मनाया जाता है। इंटरनेशनल फार्मास्यूटिकल फेडरेशन की स्थापना 25 सितंबर 1912 को हुई थी तथा इसका मुख्यालय नीदरलैंड के द हेग में है। इंटरनेशनल फार्मास्यूटिकल फेडरेशन के वर्तमान अध्यक्ष डोमिनिक जॉर्डन हैं। चलिए देखते हैं हमारा आज का अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है, भारतीय चिकित्सा परिषद के स्थान पर कौन सा आयोग 25 सितंबर से अस्तित्व में आ गया है? तो हाल ही में राष्ट्रीय चिकित्सा आयोग ने भारतीय चिकित्सा परिषद की जगह ले ली है। बात की जाए राष्ट्रीय चिकित्सा आयोग की तो राष्ट्रीय चिकित्सा आयोग के वर्तमान अध्यक्ष बनाए गए आपके डॉक्टर सुरेश चंद्र शर्मा, जो कि 3 साल तक राष्ट्रीय चिकित्सा आयोग के अध्यक्ष रहेंगे। इसके अलावा राष्ट्रीय चिकित्सा आयोग में 10 पदेन सदस्य तथा 22 अंशकालिक सदस्य भी होंगे। चलिए देखते हैं हमारा आज का अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है, किस राज्य के मुख्यमंत्री ने मोक्ष कलश योजना 2020 को मंजूरी दी है? तो हाल ही में राजस्थान सरकार ने मोक्ष कलश योजना को मंजूरी दी है। राजस्थान के वर्तमान मुख्यमंत्री अशोक गहलोत ने इस योजना के तहत हरिद्वार में अस्थि विसर्जन के लिए मृतक के परिवार के 2 सदस्यों को मुफ्त यात्रा की सुविधा उपलब्ध कराई है। बात की जाए राजस्थान की तो राजस्थान की राजधानी है जयपुर तथा वर्तमान राज्यपाल हैं कलराज मिश्र।
चलिए देखते हैं हमारा आज का अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है, हाल ही में एक पार्श्व गायक का कोविड नाइन्टीन के कारण निधन हो गया है, तो उन पार्श्व गायक का हमें नाम बताना है। तो हाल ही में पार्श्व गायक एस पी बालासुब्रमण्यम का कोरोना के कारण चौहत्तर वर्ष की आयु में निधन हो गया है। बात की जाए एस पी बालासुब्रमण्यम की, तो इनका जन्म 4 जून 1946 को हुआ था। इन्होंने 16 भारतीय भाषाओं में 40,000 से अधिक गाने गाए हैं। एस पी बालासुब्रमण्यम को 6 बार राष्ट्रीय फिल्म पुरस्कार से नवाजा गया है। वर्ष 2001 में एस पी बालासुब्रमण्यम को पद्मश्री, जबकि वर्ष 2011 में पद्म भूषण से भी नवाजा गया। एस पी बालासुब्रमण्यम ने मैंने प्यार किया, हम आपके हैं कौन, अंधा कानून, हंड्रेड डेज, चेन्नई एक्सप्रेस आदि फिल्मों में भी गाने गाए हैं। एस पी बालासुब्रमण्यम का पूरा नाम श्रीपति पंड्या अरिथुअल्ला बालासुब्रमण्यम था। चलिए देखते हैं हमारा आज का अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है, किस परमाणु वैज्ञानिक का कोविड नाइन्टीन से निधन हो गया है? तो हाल ही में डॉक्टर शेखर बसु, जो कि परमाणु वैज्ञानिक थे, का हाल ही में कोरोना के कारण अड़सठ वर्ष की आयु में निधन हो गया है। बात की जाए डॉक्टर शेखर बसु की, तो वे परमाणु ऊर्जा आयोग के पूर्व अध्यक्ष भी थे। इसके अलावा इन्होंने परमाणु ऊर्जा से संपन्न पनडुब्बी I N S Arihant को विकसित करने में अहम भूमिका निभाई थी। शेखर बसु का जन्म 20 सितंबर उन्नीस सौ बावन को हुआ था, जबकि वर्ष 2014 में इन्हें पद्मश्री से भी सम्मानित किया गया था। चलिए देखते हैं हमारा आज का अगला सातवां प्रश्न। सातवां प्रश्न है, अखिल भारतीय फुटबॉल महासंघ ने 2019-20 के लिए फुटबॉलर ऑफ द ईयर किसे चुना है? तो हाल ही में अखिल भारतीय फुटबॉल महासंघ ने 2019-20 के लिए पुरुष टीम में गुरप्रीत सिंह संधू तथा महिला टीम में संजू यादव को फुटबॉलर ऑफ द ईयर चुना है। बात की जाए गुरप्रीत सिंह संधू की, तो वो भारतीय फुटबॉल पुरुष टीम में गोलकीपर की भूमिका निभाते हैं। वर्ष 2019 में गुरप्रीत संधू को अर्जुन पुरस्कार से भी नवाजा गया था। बात की जाए गुरप्रीत संधू के जन्म की, तो इनका जन्म 3 फरवरी उन्नीस सौ बानवे को चमकौर में हुआ था। गुरप्रीत सिंह संधू पहले ऐसे भारतीय खिलाड़ी हैं जिन्होंने यूरोपा लीग में भाग लिया था। वहीं बात की जाए संजू यादव की, तो वो महिला फुटबॉल टीम में मिडफील्डर की भूमिका निभाती हैं। बात की जाए अखिल भारतीय फुटबॉल महासंघ की, तो इसकी स्थापना 23 जून 1937 को हुई थी। वर्तमान में अखिल भारतीय फुटबॉल महासंघ के अध्यक्ष प्रफुल्ल पटेल हैं।
चलिए देखते हैं हमारा आज का अगला आठवां प्रश्न। आठवां प्रश्न है, हाल ही में किस राज्य के मुख्यमंत्री ने राज्य परिवहन विभाग की मुख्यमंत्री ग्राम परिवहन अचोड़ी योजना शुरू की है? तो हाल ही में असम राज्य में मुख्यमंत्री ग्राम परिवहन अचोड़ी योजना शुरू की गई है। इसके तहत प्रत्येक गांव को परिवहन के लिए जोड़ा जाएगा, जिसके लिए अलग से लाइट मोटर व्हीकल सर्विस शुरू की गई है। बात की जाए असम की, तो असम की राजधानी है दिसपुर तथा वर्तमान मुख्यमंत्री सर्वानंद सोनोवाल हैं। इसके अलावा राज्यपाल जगदीश मुखी हैं। चलिए देखते हैं हमारा आज का नौवां प्रश्न। नौवां प्रश्न है, हाल ही में किसे पचपनवा ज्ञानपीठ पुरस्कार प्रदान किया गया? तो हाल ही में अकीथन अच्युतन नंबूदरी को पचपनवें ज्ञानपीठ पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। अकीथन अच्युतन नंबूदरी मलयालम भाषा के कवि हैं। इनकी कुल पचपन रचनाओं में से पैंतालीस रचनाएं कविता संग्रह हैं। बात की जाए ज्ञानपीठ पुरस्कार की, तो ज्ञानपीठ पुरस्कार की स्थापना 1961 में हुई थी, जिसके तहत आठवीं अनुसूची की 22 भाषाओं में से किसी भी भाषा में कविता संग्रह या प्र-, अन्य प्रकार की रचनाओं के लिए ज्ञानपीठ पुरस्कार दिया जाता है। पहला ज्ञानपीठ पुरस्कार वर्ष 1965 में जी शंकर कुरूप को उनकी रचना ओट्टकुशलम के लिए दिया गया था। वर्ष 2018 में पहली बार ऐसा हुआ कि अमिताभ घोष को अंग्रेजी साहित्यकार होते हुए भी ज्ञानपीठ पुरस्कार दिया गया। बात की जाए अकीथन अच्युतन नंबूदरी की, तो इनको वर्ष 1973 में बाली दर्शनम के लिए साहित्य अकेडमी पुरस्कार दिया गया, जबकि वर्ष 2017 में इन्हें पद्मश्री से भी सम्मानित किया गया था। ज्ञानपीठ पुरस्कार में 11 लाख रुपए तथा वाग्देवी की प्रतिमा सहित प्रशस्ति पत्र भी प्रदान किया जाता है। चलिए देखते हैं हमारा आज का अंतिम प्रश्न। अंतिम प्रश्न है, हाल ही में पंडित दीनदयाल उपाध्याय की जयंती मनाई गई है। पंडित दीनदयाल उपाध्याय ने समस्त विश्व को किस दर्शन से अवगत कराया था? तो हाल ही में 25 सितंबर को पंडित दीनदयाल उपाध्याय की 104वीं जयंती मनाई गई है। पंडित दीनदयाल उपाध्याय ने समस्त विश्व को एकात्म मानववाद से अवगत कराया था। एकात्म मानववाद का अर्थ होता है मानव जीवन का संबंध संपूर्ण सृष्टि से दर्शाना ही एकात्म मानववाद कहलाता है। बात की जाए पंडित दीनदयाल उपाध्याय की, तो इनका जन्म वर्ष 1916 में मथुरा के नगला चंद्रभाव गांव में हुआ था। इनकी मृत्यु 11 फरवरी 1968 को हो गई थी। पंडित दीनदयाल उपाध्याय आरएसएस के चिंतक संगठनकर्ता भी थे। इसके अलावा ये भारतीय जनसंघ के अध्यक्ष भी रहे थे।
27 सितंबर 2020 का क्वेश्चन ऑफ द डे है आपका, वायुमंडल का सर्वाधिक प्रभाव किस मंडल पर होता है? क्षोभ मंडल, समताप मंडल, ओजोन मंडल या फिर आयन मंडल। इसके अलावा सेशन ऑफ द डे का क्वेश्चन है आपका, गुरप्रीत सिंह संधू के साथ साथ संजू यादव को फुटबॉलर ऑफ द ईयर चुना गया है। तो गुरप्रीत सिंह संधू को किस वर्ष अर्जुन पुरस्कार से सम्मानित किया गया था? दोनों प्रश्नों के जवाब आपको नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताने।